हेलो दोस्तों, DC Education Center में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से भौतिक विज्ञान यानी Physics का अध्ययन करेंगे। इस सीरीज में ये वीडियो सेकेंड पार्ट है। इस वीडियो में प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं दोस्तों। इस वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आज आज Physics का चैप्टर है तरंग। आओ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? दाब, अनुदैर्ध्य, विद्युत चुम्बकीय, यांत्रिक। आंसर नंबर सी, विद्युत चुम्बकीय। इसका डिस्क्रिप्शन देख, देखते हैं दोस्तों। ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, ना कि विद्युत चुम्बकीय तरंग। ये अनुदैर्ध्य होती है। ध्वनि के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, ना कि विद्युत चुम्बकीय तरंग। ये अनुदैर्ध्य होती है। ध्वनि एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में माध्यम का होना आवश्यक है। ध्वनि की चाल v पर दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, अतः विकल्प सी सही है। नेक्स्ट, निम्न में से क्या तरंग की विशेषता नहीं है? आंसर नंबर सी, माध्यम नहीं है। तरंग के लिए आयाम भी होना चाहिए, तरंग दैर्ध्य होना चाहिए, आवृत्ति होना चाहिए। इन तीनों का होना अति आवश्यक है। माध्यम की कोई आवश्यकता नहीं होती है। डिस्क्रिप्शन देखते हैं। तरंग में आयाम, तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति होती है। तरंग के संचरण के माध्यम की आवश्यकता होती है, अतः माध्यम तरंग का गुण नहीं है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ध्वनि तरंगें में क्या नहीं कर सकती? खाली स्थान। ध्वनि तरंगें खाली स्थान में संचरित नहीं हो सकती हैं। ध्वनि को माध्यम के लिए कौन से एक एकक का उपयोग किया जाता है? ये इसका मापते हैं डेसिबल में। ध्वनि का मात्रा क्या है? डेसिबल दोस्तों। ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल यूनिट प्रयोग की जाती है। औद्योगिक क्षेत्र डेसिबल कितना शोर होना चाहिए? पचहत्तर डेसिबल, और रात में सत्तर डेसिबल। वाणिज्यिक क्षेत्र में पैंसठ डेसिबल और रात में तीव्र डेसिबल पचपन होना चाहिए। आवासीय क्षेत्र में पचपन दिन में और रात में पैंतालीस, शांतपूर्ण क्षेत्र में पचास और रात में चालीस डेसिबल होना चाहिए।
तीव्र शोर यानी फुसफुसाहट 15 से 20 डेसिबल, साधारण बातचीत 40 से 60 डेसिबल, गुस्से में बातचीत 70 से 80, लाउड स्पीकर 70 से 80 और ट्रक मोटरसाइकिल 90 से 95, प्रेस 100 से 105, आर आर्केस्ट्रा 100 से 110, राकेट 160 से 170 डेसिबल ध्वनि होती है, साइरस 190 से 200 डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ध्वनि के माप की यूनिट क्या होती है? ये होती है डेसिबल दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने हेतु एवं हवाई अड्डों में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है दोस्तों ध्वनि तरंग का। इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट, डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने के लिए यक्स किरणों का प्रयोग किया जाता है। अमेरिका में एफ ए ए आधुनिकीकरण और सुधार अधिनियम 2012, F A A M modernization and reform reform act 2012 के अनुसार अब संपूर्ण शरीर जांच हेतु स्कैनर्स का प्रयोग हवाई अड्डों में किया जाता है जाना प्रतिबंधित कर दिया गया है। वहां अब स्वचालित लक्ष्य मान्यता ऑटोमेटेड टेलर रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जा, जाता है। Railway भर्ती ने इस प्रश्न को बोनस अंक के रूप में सभी अभ्यर्थियों को प्रदान किया है। जोर से निकले निकलने वाली आवाज़ और अनिमेष आवाज़ का कारण क्या होता है? ये होता है दोस्तों उच्च आवृत्ति। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। ध्वनि का वह लक्षण जिसके कारण ध्वनि को मोटी या पतली कहते हैं, तारत्व पिच कहा जाता है। ध्वनि का तारत्व उसकी आवृत्ति पर निर्भर करता है। पुरुष की ध्वनि का तारत्व स्त्रियों की ध्वनि की अपेक्षा कम होता है। उच्च तारत्व वाली ध्वनि की आवृत्ति उच्च तथा निम्न तारत्व वाली वस्तु की आवृत्ति निम्न होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सोनार का पूरा नाम क्या होता है? ये होता है sound navigation and ranging ranging sound navigation and ranging.
Sonar sound navigation and ranging से बना है। सोनार एक ऐसी युक्ति है जिसमें जल में स्थित पिंडों की दूरी, दिशा और चाल मापने के लिए पराध्वनि तरंगों का उपयोग किया जाता है। सोनार में एक प्रेषित तथा एक संसूचक होता है। इसे किसी नाव या जहाज पर लगाया जाता है। इस विधि का उपयोग समुद्र की गहराई, जल के अंदर स्थित चट्टानों, हिमशैल, डूबे हुए जहाज, पनडुब्बी आदि की जानकारी प्राप्त की जाती है। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में दुश्मन की पनडुब्बी को ट्रैक करने के लिए विकसित प्रौद्योगिकी कौन सी है? ये दोस्तों सोनार सोनार। द्वितीय विश्व युद्ध में दुश्मन की पनडुब्बी को ट्रैक करने के लिए किस विकसित प्रौद्योगिकी सोनार का प्रयोग किया गया था। शब्द राडार किससे व्युत्पन्न है? ये दोस्तों radio direction and ranging, radio direction and ranging से संबंधित है। Radar radio direction and ranging का संक्षिप्त संक्षिप्त रूप है। राडार सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करके दुश्मन के जलयानों और वायुयान का पता लगाता है। एक घूमते हुए एरियल द्वारा तरंगें प्रेषित की जाती हैं और वे वायुयान, जलयान आदि लक्ष्य से परावर्तित होकर राडार पर लौट आती हैं। प्रेषित और अभिग्रही ग्रहित तरंगों के समयांतर को ज्ञात करने करके जल जलयान की दूरी ज्ञात की जा सकती है। तरंगें जितने क्षेत्र की स्कैनिंग करती हैं उनका चित्र भी राडार के पर्दे पर आ जाता है। अगला क्वेश्चन है, इंफ्रारेड किरणें क्या हैं? ये हैं दोस्तों विद्युत चुम्बकीय तरंगें। इंफ्रारेड तरंगें क्या हैं? विद्युत चुम्बकीय तरंगें हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, दृश्य प्रकाश के अतिरिक्त किस ऐसे भी तरंगें निकलती हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते किंतु उनका अनुभव कर सकते हैं। गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें और रक्त किरणें, रेडियो तरंगें, ये सभी विद्युत चुम्बकीय तरंगें हैं। सूर्य के प्रकाश के साथ रंग में लाल रंग की आवृत्ति सबसे कम और बैंगनी रंग की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। तरंगों को परा, परा, पराबैंगनी किरणें कहते हैं। आवृत्ति की तरंगों को ये दोनों ही प्रकार की किरणें हमें दिखाई नहीं देती हैं।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस प्रकार की किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती हैं? ये दोस्तों एक्सरे। निम्नलिखित में किस प्रकार की किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती हैं? एक्सरे, पराबैंगनी किरणें नहीं प्रवेश कर पाती हैं। डिस्क्रिप्शन देखते हैं दोस्तों इसका पहले। यक्स किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश नहीं कर पाती हैं। इन किरणों को उनके अन्वेषण के नाम पर रॉन्टज किरण भी कहते हैं। इनकी तरंगदैर्ध्य दस से पॉइंट जीरो वन नैनोमीटर होती है। ये किरणें चिकित्सा में निदान डायग्नोस डायग्नोस्टिक्स के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर है, है बी एक्सरे। निम्नलिखित में से पूर्ण द्वैत शासन चैनल का एक उदाहरण है। ये है दोस्तों टेलीफोन की बातचीत। टेलीफोन पर बातचीत पूर्ण वैध संचार चैनल है। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन चैनल का एक उदाहरण है। वाकी टाकी किस संचार चैनल का एक उदाहरण है? ये उदाहरण है हाफ डुप्लेक्स। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। वाकी टाकी हाफ डुप्लेक्स संचार चैनल का उदाहरण है क्योंकि इनमें से एक निश्चित दूरी तक ही संचार हेतु प्रयुक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट, नियर फील्ड कम्युनिकेशन पर आधारित है। ये आधारित है दोस्तों कम दूरी के उच्च आवृत्ति वायरलेस संचार पर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। नियर फील्ड कम्युनिकेशन निकट क्षेत्र का एक मात्रक है जिसकी मदद से स्मार्टफोन तथा अन्य उपकरणों को एक दूसरे से स्पर्श करके या करीब लाकर रेडियो संचार स्थापित किया जा सकता है। नेक्स्ट, अगला चैप्टर है विद्युत। निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का सुचालक नहीं है? यह है दोस्तों चीनी मिट्टी के बर्तन, ये सुचालक नहीं है। बाकी टंगस्टन, निकेल, एल्यूमिनियम ये विद्युत के सुचालक हैं। जिन पदार्थों से होकर विद्युत प्रवेश आवेश सरलता से प्रवाहित होता है उन्हें चालक या सुचालक कहते हैं। लगभग सभी धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं, जबकि लकड़ी और रबड़, कागज, चीनी मिट्टी के बर्तन विद्युत के कुचालक होते हैं दोस्तों।
चांदी, तांबा, सोना, एल्यूमीनियम ये सभी अच्छे सुचालक होते हैं, विद्युत के अच्छे सुचालक माने जाते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। वे पदार्थ जिनसे विद्युत आवेश आवेश होकर सरलता से प्रवाहित होते हैं उन्हें विद्युत आवेश के सुचालक कहते हैं। जैसे लगभग सभी धातुएं, जैसे सोना हो गया, चांदी हो गई, तांबा हो गया, एल्यूमीनियम हो गई, अम्ल क्षार हो गया, लवणों के जलीय विलयन, मानव शरीर आदि विद्युत के सुचालक होते हैं। एक एकीकरी एकीकृत परिपथ, जिसे आईसी चिप भी कहा जाता है, और एक छोटी प्लेट पर निर्मित इलेक्ट्रॉनिक परिपथ का एक समूह है जो किससे बना होता है? ये बना होता है दोस्तों सिलिकॉन से। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों। सिलिकॉन एक रासायनिक तत्व है। सिलिकॉन एक रासायनिक तत्व है। ये पृथ्वी पर ऑक्सीजन के बाद सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है। सिलिकॉन के यौगिक इलेक्ट्रॉनिक अवयव साबुन, शीशे, कंप्यूटर चिप्स में इस्तेमाल किए जाते हैं। सिलिकॉन की खोज स्वीडन के रसायन शास्त्री जॉन जैकब बर बर्जीलियस ने की थी। सिलिकॉन को आवर्त सारणी में चौदहवें स्थान पर रखा गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वोल्टेज को स्थिर रखते हुए यदि अधिक लैंपों को एक श्रेणी परिपथ में जोड़ा जाता है तो परिपथ में कुल धारा बढ़ती है, घटती है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों। विभवांतर V बराबर I R होता है। उसका फार्मूला क्या होता है? V बराबर I R, जहां वोल्टेज V वोल्टेज है, I धारा है, R प्रतिरोध है। तो V बराबर I R, I बराबर V अपान आर भी हो सकता है, I proportional one upon R भी होता है। अर्थात यदि वोल्टेज स्थिर है तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा तथा धारा का मान घटेगा। अगर वोल्टेज स्थिर है तो प्रतिरोध का मान बढ़ेगा और धारा का मान घटेगा। अथवा ओम का नियम क्या कहता है? ओम के नियम द्वारा किसी विद्युत परिपथ में धातु के तार के दो सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के अनुपात समानुपाती होता है। प्रश्नानुसार विभवांतर को नियत कर दिया जाता है तो उसमें बहने वाली धारा का मान भी नियत रह जाएगा। यदि किसी उस यदि उसमें लगे लैंपों प्रतिरोध की संख्या बढ़ेगी तो उन उसमें बहने वाली धारा इलेक्ट्रॉन की गति को रोकेगा, अर्थात परिणामी धारा का मान कम हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक कड़ी एक इकाई आवेश के स्थानांतरण में हुआ कार्य क्या कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों विभवांतर। किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक इकाई आवेश के स्थानांतरण में हुआ कार्य विभवांतर कहलाता है। अथवा किसी वैद्युत परिपथ में दो बिंदु के बीच विभवांतर को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक इकाई आवेश को ले जाने में किए गए कार्य की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जाता है। सर्किट में बिजली के प्रवाह करंट का पता लगाने हेतु तो निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? ये गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। धारामापी या गैल्वेन गैल्वेनोमीटर एक प्रकार का अमीटर है। क्या है? एक प्रकार का अमीटर है। ये किसी परिपथ में धारा की स्थिति का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। प्रायः इस पर एम्पियर, वोल्ट, ओम का नियम नहीं लगा सकते। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सन 1902 में पहली बार बड़े पैमाने पर विद्युतीय एयर कंडीशनरी का आविष्कार और इसका प्रयोग किसके माध्यम से किया गया था? ये किया गया था दोस्तों बिलीज कैरियर के द्वारा, बिलीज कैरियर के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, सन 1902 में बिलीस हैवीलैंड कैरियर ने विद्युत एयर कंडीशनिंग का आविष्कार किया था। इसको आधुनिक एयर कंडीशनिंग का जन्मदाता भी कहते हैं। इस युक्ति के द्वारा परिवेश के तापमान को नियंत्रित किया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिजली के एक सेल में कितने टर्मिनल होते हैं? ये होते हैं दोस्तों दो, एक कैथोड एक एनोड। विद्युत सेल एक ऐसी युक्ति है, डिवाइस है जो विद्युत उपकरणों के कार्य करने के लिए विद्युत ऊर्जा की आपूर्ति करता है। लगभग सभी विद्युत सेल में दो टर्मिनल लगे होते हैं, एक धनात्मक होता है, एक ऋणात्मक टर्मिनल होता है। एक लाइट बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? ये बना होता है दोस्तों टंगस्टन का।
टंगस्टन एक धातु टंगस्टन टंगस्टन एक धातु का प्रयोग विद्युत बल्ब में रोशनी उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। इसकी खोज टार्न टारबर्न बर्न बर्गमेन ने की थी सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी। इसका गलनांक चौंतीस सौ बाईस डिग्री सेंटीग्रेड तथा क्वथनांक पचपन सौ पचपन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। विद्युत बल्ब उद्दीप्ति के द्वारा प्रकाश उत्पन्न करता है। गर्म होने के कारण प्रकाश का उत्सर्जन उद्दीप्ति कहलाता है। विद्युत बल्ब में टंगस्टन का बना हुआ एक पतला तंतु होता है, जिससे होकर जब विद्युत धारा बहती है तो ये गर्म होकर प्रकाश देता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वे मेटल डिटेक्टर जिस जिससे होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं वो किसके द्वारा संचालित होते हैं? वो संचालित होते हैं दोस्तों फैराडे का नियम। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। मेटल डिटेक्टर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जिसके द्वारा धातुओं धातुएं इनसे संबंधित चीज़ों के उपस्थित का पता लगाने में प्रयोग किया जाता है, जिसका संचालन विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांतों यानी फैराडे के नियम पर आधारित होता है। एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, सिनेमाघर, मेट्रो स्टेशनों में सामान की तलाशी करते समय मेटल डिटेक्टर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बिजली के मोटर किसके द्वारा रूपांतरित करती है? ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करती है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों, विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है। इसका कार्य डायनेमो के विपरीत होता है। इसमें आर्मेचर कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखकर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह चुंबकीय क्षेत्र में घूमती है, जिससे विभिन्न मशीनें चलाई जाती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? यह करता है दोस्तों बैटरी। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। बैटरी द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। बैटरी कई प्रकार की होती हैं, किंतु सभी में तीन मूल घटक उपस्थित रहते हैं। ये हैं धनात्मक इलेक्ट्रॉन, ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन लाइट। विद्युत कोश बैटरियां रासायनिक ऊर्जा भंडारित कर इसे विद्युत ऊर्जा के रूप में उपलब्ध कराती हैं। अगला क्वेश्चन, खाली स्थान द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। किसके द्वारा बदला जाता है? ये रेक्टिफायर के द्वारा एसी को डीसी में बदला जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। दृष्टिकरण रेक्टिफायर एक ऐसी युक्ति है जो प्रत्यावर्ती धारा एसी को दिष्ट धारा डीसी में बदल बदलने का कार्य करती है। अर्थात रेक्टिफायर एसी से डीसी परिवर्तक जैसी डीसी को एसी में परिवर्तित करने वाली युक्ति को इन्वर्टर कहते हैं। पावर ट्रांसफार्मर की कार्यप्रणाली का सिद्धांत किस पर आधारित है? ये आधारित है फैराडे के नियम पर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों। एक ऐसी ऐसा उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में बिना फ्रीक्वेंस फ्रीक्वेंसी बदले ट्रांसफ़र करता है उसे ट्रांसफार्मर कहते हैं। ट्रांसफार्मर केवल एसी पर ही कार्य करता है। इसका उपयोग प्रत्यावर्ती धारा विभव में ऊंचाई उपापचय के लिए करते हैं। ये माइकल फैराडे यानी विद्युत चुम्बकीय प्रेरण नियम पर आधारित होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? ये करता है दोस्तों बैटरी। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। बैटरी द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। बैटरी कई प्रकार की होती हैं, किंतु सभी में तीन मूलक घटक उपस्थित रहते हैं। वे हैं धनात्मक इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड और ऋणात्मक इलेक्ट्रोड तथा इलेक्ट्रोलाइट। विद्युत कोश बैटरियां रासायनिक रासायनिक ऊर्जा भंडारित कर इसे विद्युत ऊर्जा के रूप में उपलब्ध कराती हैं। नेक्स्ट, पाँच ओम प्रतिरोध वाले एक परिपथ में यदि धारा में वृद्धि होती है तो क्या तो वोल्टेज बढ़ जाएगा। ओम के नियम के अनुसार किसी विद्युत परिपथ में धातु के तार के दो सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के समानुपाती होती है। अर्थात किसी तार के दो सिरों का विभवांतर V तथा उसमें बहने वाली धारा I है तो V प्रोपोर्शनल I अर्थात धारा का मान बढ़ेगा तो विभवांतर का भी मान बढ़ेगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1831 में विद्युत का प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उपयोग तब व्यवहार्य हो गया जब विद्युत डायनेमो की खोज की।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। 1831 में माइकल फैराडे ने डायनेमो का आविष्कार किया था। किसने किया था दोस्तों? डायनेमो का आविष्कार माइकल फैराडे ने किया था। ट्रांसफार्मर, विद्युत जनित्र आदि फैराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के नियम पर आधारित है। इस नियम के अनुसार किसी बंद परिपथ में उत्पन्न विद्युत वाहक बल ई एम एफ इस परिपथ से होकर प्रवाहित चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आइंस्टीन का विशेष सापेक्षता का सिद्धांत सबसे पहले किस काल में प्रवाहित किया गया था? ये किया गया था 1905 में। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों, अल्बर्ट आइंस्टीन ने वर्ष 1905 में विशेष सापेक्षता का सिद्धांत थ्योरी ऑफ स्पेशल रिलेटिविटी तथा वर्ष 1915 में सामान्य सापेक्षतावाद यानी थ्योरी ऑफ जनरल रिलेटिविटी के सिद्धांत को प्रस्तुत किया। किसी भारतीय शोधकर्ता ने हाल ही में आइंस्टीन की द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण E बराबर एम सी स्क्वायर अपर्याप्त और केवल कुछ परिस्थितियों के तहत ही वैध है के तौर पर विवादग्रस्त कहा है। ये कहा है दोस्तों अजय शर्मा ने। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। भारतीय शोधकर्ता अजय शर्मा ने हाल ही में आइंस्टीन ई बराबर एम सी स्क्वायर, न्यूटन और आर्किमिडीज के द्वारा दिए गए भौतिक के मौलिक नियमों को पूर्ण रूप से सत्य मानने से इनकार कर दिया है। इसके अनुसार तीनों वैज्ञानिकों के नियम कुछ विशेष परिस्थितियों में सत्य माने जा सकते हैं। इन्होंने कहा है कि कुछ विशेष नियमों पर ही इनके नियम लागू होते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक ऐसी डिवाइस है जो एक ऐसी डिवाइस है जो ऊर्जा के एक ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्तित करती है। आमतौर पर ऊर्जा के प्रकार में एक संकेत को किसी अन्य संकेत में परिवर्तित करती है। यह है answer number C, transducer. Transducer. Important fact देखते हैं दोस्तों, मापन में ट्रांसड्यूसर इन युक्तियों को कहते हैं जो एक प्रकार की ऊर्जा ऊर्जा को दूसरे प्रकार की ऊर्जा में बदलती है, अर्थात एक प्रकार की भौतिक राशि को संगत दूसरे प्रकार की भौतिक राशि प्रदान करती है।
अगला क्वेश्चन है, डायोड को एक के किसके रूप में प्रयोग किया जा सकता है? ये प्रयोग किया जाता है कि रेक्टिफायर के रूप में। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। डिस्टकारी के द्वारा एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में परिवर्तित किया जाता है। डिस्टकारी का उपयोग बहुत से उपकरणों यानी जैसे रेडियो, टीवी, माइक्रोवेव, भट्टी आदि में किया जाता है। डिस्टकारी के लिए ठोस अवस्था डायोड अर्थात ट्यूब डायोड, सेने, सेलेनियम डायोड आदि का प्रयोग किए जाते हैं। प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में प्रयोग किया जाता है, जैसे टेलीविज़न को छोड़कर, यानी दृश्य प्रकाश। दृश्य प्रकाश इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं दोस्तों। प्रकाश उत्सर्जक डायोड एलईडी एक अर्धचालक डायोड होता है। कैसा डायोड होता है? अर्धचालक डायोड होता है, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह प्रकाश उत्सर्जित करता है। जब हम विद्युत धारा प्रवाह करंट फ्लो करते हैं तो ये प्रकाश उत्सर्जित करता है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक चिप है। जब इसको टेलीविज़न में लगाया जाता है तो इसके द्वारा दृश्य प्रकाश उत्सर्जित होता है। रोशनी के लिए साधारण बल्ब की जगह एलईडी और सीएफएल उनकी की वजह से ले रहे हैं, की वजह से ले रहे हैं। किसकी वजह से लोग लेते हैं? ये ऊर्जा दक्षता की वजह से लेते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। एलईडी एक अर्धचालक डायोड होता है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करने पर प्रकाश उत्सर्जित करता है। इसका मुख्य प्रकाशोत्पादन घटक मैली, मैलियम आर्सेनाइड, मैलियम आर्सेनाइड होता है। यही विद्युत ऊर्जा का प्रकाश में बदल, को प्रकाश में बदलता है। इसकी क्षमता 50% से अधिक होती है। पारंपरिक प्रकाश स्रोतों की तुलना में बहुत उन्नत है। ये विद्युत बल्ब को एक हज़ार घंटे की एक घंटे ही प्रकाश दे पाता है की अपेक्षा ज़्यादा लगभग एक लाख घंटे प्रकाश दे सकता है। विद्युत बल्ब एक जो एक घंटे एक हज़ार घंटे ही प्रकाश दे पाता है, अब इसकी अपेक्षा में एक लाख घंटे तक प्रकाश दे सकता है ये। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जी जिन उपकरणों जी सॉरी जिन उप परमाणु कणों में सामान्य उप परमाणु कणों से विपरीत गुण होते हैं उन्हें किस नाम से भी जानते हैं? इनको जानते हैं पति प्रतिकण प्रतिकण जिस प्रकार पदार्थ कणों का बना होता है उसी प्रकार प्रतिद्रव्य प्रतिकणों से मिलकर बना होता है। प्रतिकण उस पदार्थ को कहते हैं जिसके परमाणु में नाभिक एंटी प्रोटॉन एंटी न्यूट्रॉन का बना होता है तथा नाभिक के चारों ओर पॉजिट्रॉन घूमते हैं। पॉजिट्रॉन का प्रतिकण इलेक्ट्रॉन होता है। क्वेश्चन नंबर अगला, निम्नलिखित में से किसमें स्थायी चुम्बक की तरह चुंबकीय गुण नहीं है? आंसर नंबर डी, चुंब चुम्बक पत्थर। निकेल, लोहा, एल्यूमिनियम इनमें होता है, चुम्बक पत्थर में नहीं, स्थायी गुण नहीं होता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, चुम्बक का वह पदार्थ या वस्तु जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। स्थायी चुम्बक ये वे चुम्बक हैं जो चुंबकीय बल के संपर्क से हटा लेने के बाद भी उसमें काफ़ी अधिक समय तक चुंबकित विद्यमान रहता है। एल्यूमिनियम अनुचुंबकीय पदार्थ का उदाहरण है, जबकि लोहा एवं निकल लौह चुंबकीय पदार्थ का उदाहरण है। अस्थाई स्थायी चुम्बक ये वह चुम्बक है जिसका चुंबकीय बल के संपर्क से हटाते ही चुंबकत्व समाप्त हो जाता है, जैसे पत्थर चुम्बक। क्वेश्चन नंबर अगला, एक साधारण चुम्बक को आकर्षित नहीं करता है, ये कांसा आकर्षित नहीं करता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, एक साधारण चुम्बक लौह तत्वों को अपनी ओर आकर्षित करता है। कांसा, ब्रॉन्ज, तांबा 85%, टिन 15% का बना होता है। लौह विहीन होने के कारण कांसा चुम्बक द्वारा आकर्षित नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर अगला है, मुक्त रूप से निलंबित मुक्त रूप से निलंबित चुम्बक किस दिशा की ओर संकेत करता है? ये करता है दोस्तों उत्तर और दक्षिण, साउथ पोल नॉर्थ पोल। चुम्बक में क्या होते हैं दोस्तों? नॉर्थ पोल और साउथ पोल होते हैं। ये हमेशा नॉर्थ और साउथ पोल, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव की, की ही ओर ठहरती है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, चुंबक का वह पदार्थ या वस्तु जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है, इनमें दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव होते हैं। जब किसी चुंबक को मुक्त रूप में छोड़ दिया जाता है तो ये सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरता है। जो ध्रुव दक्षिण दिशा में जाता है उसे दक्षिणी ध्रुव और जो उत्तर की ओर जाता है उसे उत्तरी ध्रुव कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर अगला, औसतन किस कितनी बार बिजली धरती पर गिरती है? औसतन कितनी बार बिजली धरती पर गिरती है? ये गिरती है दोस्तों प्रति सेकंड सौ बार, एक सेकंड में लगभग सौ बार। वो आसमान में विपरीत ऊर्जा के बादल हवा में उमड़ते घुमड़ते रहते हैं। ये विपरीत दिशा में जाते हुए टकराते हैं। इससे होने वाले घर्षण से बिजली पैदा पैदा होती है जो धरती पर गिरती है। औसतन देखा गया है कि एक सेकंड में लगभग सौ बार बिजली धरती पर गिरती है। कंप्यूटर के क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? ये कहा जाता है दोस्तों control unit, C U. Important fact देखते हैं दोस्तों। कंट्रोल यूनिट को कंप्यूटर का नर्व यानी सेंटर कहा जाता है क्योंकि ये निर्देश चक्र इंस्ट्रक्शन साइकिल के पथ यानी ट्रैक को सुरक्षित रखता है। साथ ही ये सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के उपयुक्त माइक्रो ऑपरेशंस को संपन्न करने हेतु संबंधित कंट्रोल सिग्नल्स उपयुक्त समय में पर उत्पन्न करता है। क्वेश्चन नंबर अगला, निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? ये कहा जाता है दोस्तों सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं, ब्रेन। कंप्यूटर के भौतिक भाग को हार्डवेयर कहते हैं। प्रोसेसर या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू भी एक हार्डवेयर है जिसे कंप्यूटर कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस नहीं है? स्कैनर इनपुट डिवाइस होता है दोस्तों, इनपुट। और स्पीकर, प्ले और प्लॉटर, प्रिंटर, ये सब आउटपुट देते हैं हमको। निम्नलिखित में से इनपुट डिवाइस कौन सी है? ये है दोस्तों जॉय जॉयस्टिक, जॉयस्टिक ये इनपुट डिवाइस है। मॉनिटर, प्रिंटर, फ्लॉपी डिस्क ये आउटपुट है। जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है। ये वास्तव में एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है जो ट्रैक बॉल की तरह ही कार्य करता है। बॉल के साथ एक छड़ी लगा दी जाती है ताकि बॉल को आसानी से घुमाया जा सके। इसका उपयोग वीडियो गेम्स, सिमुलेटर, प्रशिक्षण आदि में किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कंप्यूटर के, के लिए कौन सा डिवाइस एक इनपुट डिवाइस नहीं है? ये है दोस्तों मॉनिटर, ये आउटपुट हमको दिखाता है। मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है। आउटपुट डिवाइस एक विद्युत उपयुक्त है जो कंप्यूटर से बाइनरी डाटा लेकर उसे उपयोगकर्ता के लिए उपयुक्त डेटा में बदल देता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण स्टोरेज डिवाइस नहीं है? ये दोस्तों मॉडम स्टोरेज डिवाइस नहीं है। सीडी स्टोर किया जाता है डाटा, डिस्क और फ्लैश ड्राइव ये भी डाटा स्टोरेज मेमोरी है। मॉडल एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है। मॉडम एक मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप है। ये एक ऐसी युक्त डिवाइस है जो किसी आंकिक डिजिटल सूचना को मॉड्यूलेट करके एनालॉग प्रारूप में भेजती है। जो एनालॉग प्रारूप से इसे सिग्नल मिलता है उसे डीमॉड्यूलेट करके डिजिटल रूप में ग्रहण करते हैं। फ्लैश ड्राइव, हार्ड डिस्क एवं सीडी रोम स्टोरेज डिवाइस हैं। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भंडारण उपकरण स्टोरेज डिवाइस अप्रचलित है? ये फ्लॉपी। अब फ्लॉपी का इस्तेमाल स्टोरेज डिवाइस के रूप में नहीं किया जाता है। फ्लॉपी डिस्क एक पतला एवं लचीला 3.5 इंच व्यास का चुंबकीय संग्रहण माध्यम है। नए मेमोरी डिवाइस के आविष्कार से इसका प्रयोग वर्तमान में घट या अप्रचलित हो गया है। कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था? ये किया था दोस्तों डगलस एंगलबर्ट। डगलस एंगलबर्ट ने किया था। कंप्यूटर के माउस का आविष्कार डगलस एंगलबर्ट ने किया था। माउस संगणकों में इस्तेमाल होने वाला एक इनपुट डिवाइस है। ये कर्सर का चलाकर पटल के वांछित स्थान पर उसे ले जाने तथा नोद यानी बटन दबाकर उचित विकल्प चुनने में मदद करता है। कंप्यूटर के बिना काम नहीं कर सकते। Answer number D, CPU.
इंपॉर्टेंट फैक्ट देते हैं, सीपीयू को केंद्रीय विश्लेषण इकाई भी कहा जाता है। जैसा कि इसके नाम से भी स्पष्ट है, ये संगणक का भाग है जहां पर संगणक प्राप्त सूचनाओं का विश्लेषण करता है। इस कारण ही इसे संगणक का दिमाग या मस्तिष्क भी कहा जाता है। अतः इसके बिना कंप्यूटर कार्य नहीं कर सकता है। कंप्यूटर की किस पीढ़ी में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक मैकेनिकल भाषा का प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है दोस्तों पहली। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक करना, सब्सक्राइब करना और इस चैनल को अपने दोस्तों में शेयर करना ताकि ये वीडियो उन तक पहुंच जाए। जय हिंद।